प्रेंड आज हम में देखे वेवी फ्रॉक बनाएंगे एक पार्ट मैंने इसका बना लिया है, अब हम दूसरा पार्ट बनाएंगे, इसका इसे मी बनेगा दोनों साइड से, यह देखे, फ्रेंड ले देखे, यहां से यहां तक जो मैंने डिजाइन बना रखा, इसकी लेंद 12 इंच तक है, और इसके बाद गले तक हमारी यह 5 इंच की है, इसके उपर हमने पठी बना रखे है, थीन इंच की है, टोटल इंथ इसकी ∑ी 17, काश मने बनाना बताऊंगे आपको, यहां तक मैंने बना लिया है, यहां से आगे हम बनाएंगे इसको, इसका आगे किस तरह से बनाएंगे, देखिए, फ्रेंड ने देखिए यह वाला डिजाइन में ने 14 बार बनाए यह उल्टी स्लाई के बाद सीधी श्लाई पे हम इसको दो काइए करेंगे अब देखिए किस तरह से हम दो काइए करेंगे पहला फंदा आ लास्ट बाला फंदा हुआ है चार है पान है चे शाथ है आठ नो दस यह लास तक बंद कर लेती हूं मैं यहां तक लास्ट वाला फंदामने सिंगली बनाना है और बाकी सभी को दो का एक करना है यह फ्रेंड हमारे पास 122 फंदे हैं आप 162 फंदे और हमारे पास 62 फंदे बंद कर लेती हूं लास्ट की इसको इसी तरह सी दो काए करते हुए लास्ट पिर फिस तरह से मोटी बनाएंगे फिर इसी तरह से अले सभी फंदों को दो का एक करते जाना है और 6162 की फंदे हम छोड़ेंगे अब देखिए फ्रेंट सारे फंदे मेंने बंद कर लिए हमारे पास आप 62 फंदे बचे हैं 62 फंदे अब उल्टी स्लाइए हम पूरी इसी तरह से उल्टी बना देंगे इसको इसमें हमने कुछ भी निकरना अब अगली लाइप आप को बताते हूं आगे हमने क्या करना है इस तरह से पोरे फंदों को मिल्टा बना देंगे अब देखिए फ्रेंट पांच फंदे हम यहां मिल्टे बनाएंगे और पांच ही इस साइड उल्पे बनाएंगे और बीच वाले फंदोस्या में आज से कम करते जाएंगे देखिए किस तरह से एक दो तीन चार औरे पांच धागा पीछे करा इस तरह से दो का एक करेंगे इस तरह से और फिर आगे पुरिश लाई सीधी बना देंगे लास तक लास्ट में फिर हमने पांच फंदे उल्टे बनाएंगे हम अब फ्रेंड देखिए लास्ट में पहुंच गया हम एक दो तीन चार पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे अब इस साइड से हम हम दो का एक करेंगे दागा अगे करेंगे पांच फंदे उल्टे बनाएंगे इसके बाद फ्रेंड उल्टी कुरिई पूरी हम उल्टे बनाएंगे और फिर सीधी स्लाइपे फिर हम दो का एक करेंगे किस तरह से करेंगे चलिए देखिए यह वाली उल्टी स्लाइपे हम पूरी उल्टी बना देंगे फिर सीधी साइड पे मिलेंगे अब सीधी साइड पे फिर से देखिए प्रण पांच फंदें मुल्टे बनाएंगे, दो, तीन, चार, पांच, धागा पीछे करेंगे, इधर से दो फंदे का एक करेंगे, अब बाकी सबी फंदों को सीधा बना देंगे, इस तरह से सीधा बनाते हो जाएंगे, और लास्ट में फिर हमने इसे तरह से 2 फंदे का एक करना, बाकी 5 फंदों को उल्टा बना देना है एक दो धारियां बनी है हमारी है देखिए एक और दो इस तरह से हमने आठ धारियों तक इसी तरह से फंदे कम करने है दो का एक करना है दो का एक दो साइड से और एक दो इस तरह से हमारी आठ धारिया आने चाहिए देखिए एक दो तिंग चार पांच छे साथ आठ धारियों तक हम इसी तरह से दो का एक करेंगे फिर उतना मैं बना लेते हूं आठ धारियों तक फिर उसके बाद बताऊंगे आगे हमने किस तरह से बनाना है इस तरह से दोनों साइड से हम फंडे दो का एक करते जाएंगे आठ धारियों तक करेंगे और पांच फंदे उल्टे बनाएंगे अब यह हमारी दूसरी धारी बनाएंगे इस तरह से हम आठ धारियां बना लेती हूं फिर आगे दिखाऊंगे आठ धारियां बनाने तक हम दो फंदे का एक करेंगे उसके बाद हम धारियां मैंने बना लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब 10 धारियां हम बनाएंगे पहली दारिया मारी बनने स्टार्ट होगी इसको हम प्लेइन बनाएंगे इसमें हमने कोई फंदा नहीं यहां पर गटाना है शिर्फ इसको इसी तरह से सीधी उल्टी सीधी उल् पंदे बढ़ाएंगे ये उल्टे बनाएंगे बखी सभी फंदों को इसी तार से 10 दारियों तक इसी तरह से बनाते जाएंगे आठे और दस्टे वाली बनाएंगे इसमें हमने कोई अर्य अले कटाना है तो यह दस धार यह मैं बना लेती हूं उल्टी स्लाइफ रैंड पूर देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आर नौ दस यारा बारा तेरा चौदा और पंदर में धारी है हमारी यह देखे एक दो तीन चार चार फंदे जार यह आप एमने उल्टे उल्टे धारिया बनानी है तो देखे इस वह इसलाई को ध्यान से दो तीन चार और यह पांच अठारा फंदे ए चोदा फंदे सारी हम ए छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा चोदा फंदे इधर बनाएंगे और चोदा ही इधर और बीच के सबी फंदों हम उल्टा बना देंगे बीच के अठारा हम दें आमार पास एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा तन्दरा तन्दरा सोला सत्रा और अठारा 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 दागा पीछे करेंगे और चोदा फंदों को हम इस तरह से बना देंगे अल्टी स्लाइफ रैंड पूरी उल्टी बनाएंगे इस तरह से चार धारियां यहां पर आनी चाहिए हमारी और पांच वी धारी पे इसके साथ ही फिर हमारे अठारा धारियां हो जाएंगी यह पंद्रवे धारी बनी हमारी और सोला सत्रा अठारा चार धारियां यहां बीच में बनाएंगे हम इन अठारा फंदों पर इस तरह से देखें डागिए करके से इस तरह से बनाएंगे और बीच वाने पंद्र हम सीधे बनाएंगे ईक तो तीन चाहिए ह पांच पड़ी पर हम इसको बनद करेंगे तो इमें बना लिता आmon कर नहीं यहां तक प्र आपको गल्ला मनाना बताऊंगी उल्टी लांइ इसकी पूरी पूरी उल्टी बना लिजे सभी सलाई को उल्टा उल्टा एक वार फिर बता देते में सीधी साइड पे अब सीधी साइड पे फ्रेंड फिर से हमने वैसे बनाना है पांच फंदे तो हम उल्टे ही बनाएंगे अब बाक्की फंदों को सीधा बना देंगे और जो फंदे हमने उल्टे बना रखे थे यह देखे आगे हमारे फंदे अठारा उल्टे है तो धागा आगे करके हम इन फंदों को उल्टा बना देंगे हαι हमारे दूसरी धारी इस तरह से चार ही यां बना सबस्क्राइब ढूनाने के बाद दिखा गला में बनाना पतांग और अब देखिए आगे एे जो में चौरा पंदे बनाई थे इनको में अव्लिवनने बना लिया आगे जो आगे वाले अठारा हुंदे हैं गले वाले इनको हम बंद करेंगे आज दो हुंदे का एक करा तीन उल्टी साइड से बंद करेंगे इनको चार पांच, छे, साथ, आत, नो, दस, जारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पन्दरा, सोला, सत्रा, और अठारा, बग्की फंदों हम उल्टा ही बना देंगे अब इनको दो पार्ट में बनाएंगे हम पहले इदर बाला बनाएंगे फिर उबर बनाएंगे फिर उबर बनाएंगे देखिए बेजों हमारे अठारा फंदे हैं इनको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे सभी फिर लोग इस तरह से दोनों साइड से उल्टा ही बनाएंगे इस तरह से एक दो तीन चार पंची सादा नो दस केरा फिर चोड़ा पंद्रा धरिया बनाएंगे चोड़ा धरिया बनाएंगे अब इस पार्ट की चोड़ा धरिया पहले बनाएंगे फिर इसकी बाद में बनाएंगे तो इसको भी हम इसी तरह से दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए अपनी 14 धरियां कंप्लेट करेंगे फिर में बंद करना बताऊंगे आपको किस तरह से बंद करना है हमने इसको यह में बना लेते हूं फ्रेंड ने देखिए 14 धरियां बना लिए मैंने एक दो तीन चार पांच छी साथा नौ तरस किया रबारा तीरा चोदा अब जो हमारा दूसरा पार्ट है सीधा पार्ट हम अंदर की साइड रखेंगे नीचे वाला और उप्र वाला सीधा अंदर की साइड करेंगे देखिए इस तरह से अब पहले यह वाले फंद्य हम इस वाली स्लाइप उतार देंगे अब उल्टी साइड दोनों साइड बार की साइड करेंगे और सीधी अंदर की साइड और इस तरह से सभी फंदों को बंद कर देंगे हम दीखिए एक फंदा उनाया पर दूसरा बनाया और पीछे वाला इसके उपर से ऊंपर डelle कर देंगे हम और फिर दूसरा पार्ट भी हम इसी तरह से बनाएंगे यह में बंद ने लेते हूं फिर दूसरा पार्ट बनाना बताँगी है प्रेंट देखिए दोनों पार्ट मैंने बना लिए यहां से इनको जोएंट भी कर लिया हमने अब देखिए उल्टी साइड बार की साइड रखेंगे और सीधी अंदर की और यहां से सिलना स्टार्ट करेंगे इसको और जहां से हमने फंदे गटाना शुरू करें थे वहां तक सी लेंगे इसको इस तरह से कि यहां तो देखिए और से लेने इसको दो नसाइर का एक एक वंदा लेते हुई बहुत यासान अका फ्रेंडे सिलना इस तरह से हम सिलते जाएंगे एक फंदा इधर का एक इधर का लेते हुए और उपर तक सिल देंगे इसको कि अपर तक सिल लेती हुए यहां तक यहां पर बताओंगे आपको कहां तक सिलना है अब देखिए फ्रेंड जहां तक हमने फ्लेन बनाए था उसके उपर हमने उल्टी उल्टे पांच संदे उनायते वहां तक सिल लेंगे इसको यहां तक सिल देंगे हम इसको और यहीं से धागा कट कर देंगे इसी तरह से हम दूसरी साइड भी सिलेंगे अब इसके बाद हम दूसरी साइड सिलेंगे अब देखिए फ्रेंड दूसरी साइड भी इसी तरह से को बーピर जी से विलर टी में इहां तक अमने डिजाइन बना रखा गया तक यहीं तक लिए द देंगे और मैं सिल्ले फिर्न ज्याय आएं के भी वाला हम दे दानायें ऑर आगे साइड पर लगाएंगे उसको फ्रंड साइड पर तोई में सील लेती हूं उसके बार दिखाते हूं फ्रेंड है देखे अब हम इसको सीधा करेंगे यहां पर हम एक फ्लावर बनाएंगे अब देखे बहुत थी सुन्दर घेर वाली प्राउक बनी है इस तरह से बनके आएगे अभी खुलेगी तनी है तो यह फ्लावर हम क्रोसिय से बनाएंगे अब प्रेंडे देखे एक दो तेन चार पंदरा चेन बनाएंगे पांच छे साथ 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 पंदरा चेन मनाने के बाद तीन तंद दो डवल ग्रोसिय लेंगे अग Правी is तरह से शोच क्रोट का बनाएंगे थो दो लटावल क्रोसिय लेंगे इसक्हार है और जाएंगे एएज टार शोथे 테abilities governance इस पूरे में को फ्रिल कर देंगे और सेंटर में हम तीन डवल क्रोशिय बनाएंगे यहां पर पहुंचेंगे तो यहां तक बना लेते हुँ मैं फिर दिखाते हूं आपको एक दो तीन चार पांच हुए अभी चे साथ आट नौ दस ग्यारा बारा बनाने के बाद एक दो तीन वाल पेटेंगे एक दो तीन और एक चोथी वाल ज्यारा हे अब एक दो तीन अबचार तीन वार इस तरह से तीन वार लेके तो में हैं कर दो हुआ है थे तरह पार होगे एक दो तीन अब इसके बाद हम जिस तरह से हमने बाराबार बनाया वो हम डबल में बनाएंगे उन बाराबार बना लेती हूं एक देखिए फ्रेंट चार चेन बना दी मैंने और इस वाले पार्ट में यहां पर हमने इसको जॉइंट करना है अब इसके बाद दस चेन फिर बनाएंगे हम तो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आफ, और दस अब फिर से उसी जब पर इस तरह से लबा देना है आइप देखिए फैंट जिस तरह से हमने इवल आपड बनाया उस तरह से हम ओवल आपार्ट पर बनाएंगे तेर से यह, दो, तीन, चार, बारा बार हम फिर से डावल क्रोशए बनाएंगे और तीन भार फिर प्रेपल क्रोश्य बनाएंगे तो यहां तक बना लेती हूँ बारा बार फिर दिखाती हूँ पंद्रा चेन बनाई थी मैं नहीं वाली है पंद्रा यह बनाई है अब हम तीन वार धागल पेटेंगे दो तीन और तीन वार ही यहां पर अब इसके बाद बारा बार फिर डबल पेटेंगे तो बारा बार में बना लेती हूँ दो तेन अब देखे फ्रेंड इसके बाद हम इस वाले कलर से इसको फ्रेल करेंगे पूरी किनारी हम सिंगल क्रोशिय से बनाएंगे इस तरह से अब इस तरह से यहां सोते हैं यहां तक बना लेंगे यह देखेंगे इस तरह से फ्लावर यहां पर हम सुई चेंट कर देंगें फ्रेंड देखिए इस तरह से बनके आई है इसका फ्रंट पार्ट है और इसका बैक पार्ट है इसके बैक में हमेंने कुछ नहीं लगाया है बिल्कुल प्लेन बनाई है और बहुत ही घेर वाली फ्रॉक बनी है इसका देखिए कितना बड़ा जून को थैंट कुछ Whew